हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani energy solution की और adani green energy की। आज इसके अंदर अभी देखें तो दो परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली, अच्छी बात रही। और कल भी हमने जो बात की थी, क्योंकि कई लोगों को ये भी लगता है कि इसके अंदर जो है कई बार तेज ऐसा लग रहा है कि करेक्शन आ रहा है, कई बार ऐसा लग रहा है कि तेज़ी आ रही है, लेकिन जो सपोर्ट और रजिस्टेंस होते हैं वो काफ़ी मायने रखते हैं। कल भी मैंने पहले ही बार बोला था कि आठ सौ तीस रुपये से लेकर आठ सौ पचास का जोन है वो एक रजिस्टेंस है, और आज बिल्कुल वही हुआ। आप खुद भी देखें तो आठ सौ तीस के ऊपर इसने क्लोजिंग दी। इंट्राडे के अंदर जो है आठ सौ चालीस तक गया, लेकिन वहाँ पर ये टिक नहीं पाया, वापस से आठ सौ तीस के ऊपर इसने क्लोजिंग दी। और ये क्लोजिंग जो है आपको अगर एन एस सी के ऊपर देखेंगे तो थोड़ी सी और भी नीचे मिल देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर हम उसके बारे में भी हम बात करेंगे। यहाँ पर जैसे कि अब अगर आप देखें तो फाइव नाइन और इक्कीस दिन का जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास ये काम कर रहे हैं। एटलीस्ट फाइव और नाइन डेज़ का जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास अभी ये जो है इसने क्लोजिंग दी है। और वॉल्यूम की अगर बात करें तो पिछले दिनों के मुकाबले थोड़े से वॉल्यूम के अंदर जो है एक इंक्रीजमेंट हुआ है इसके अंदर भी, वो भी हम देखेंगे। इससे पहले यहाँ पर देख लेते हैं डिलीवरी कितनी उठी, तो तकरीबन चार लाख के आसपास की डिलीवरी उठी फोर्टी सिक्स परसेंट एन के ऊपर। और यहाँ पर भी अगर देखें तो जी बिल्कुल यहाँ पर आठ सौ तीस के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है, वो यहाँ पर देखें। और जी हाँ, यहाँ पर अगर एक्चुअली मैंने देखा था कि ये जो है आठ सौ तीस के ऊपर इसने क्लोजिंग दी थी, लेकिन ये जो सेलर्स यहाँ पर मौजूद है वो आठ सौ तीस के ऊपर यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसलिए जो है ये क्लोजिंग आठ सौ तीस की है। अदरवाइज़ ये जो है आप देख सकते हैं कि आठ सौ तेईस रुपये के आसपास जो है यहाँ पर आखिरी में जो है इसने ट्रेड किया था, लेकिन सेलर्स अगर की बात करें तो वो आठ सौ तीस के ऊपर मौजूद थे, तो क्लोजिंग जो है यहाँ पर आपको आठ सौ तीस के ऊपर दिखाई दे रही है। आगे देखें पंद्रह मिनट का चार्ट, तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आठ सौ तेईस रुपये की ये देखिए जो है क्लोजिंग दिख रही है पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर, क्योंकि आखिरी में ट्रेड जो है उसी लेवल के आसपास रहा था। तो इसके अंदर देखें तो परसों थोड़ी सी गिरावट थी, कल कंसोलिडेशन, आज फिर से जो है तेज़ी देखने को मिली और वॉल्यूम के अंदर हल्की सी जो है इंक्रीजमेंट हुई है यहाँ पर आप देखें तो ये पिछले दिनों के मुकाबले। तो आगे हम देखें वीकली चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर भी हमने जो है पिछली बार गौर किया था। एक तो यहाँ पर इसने जो है गैप छोड़ा हुआ है, ये गैप को जो है ये अभी तक फिल नहीं कर पाया, ये जो हाई बनाया था ये गैप फिल अभी तक नहीं हुआ है। और इसके अंदर भी देखें तो ये कप एंड हैंडल सा पैटर्न अभी बन रहा है, बना नहीं है, ये ध्यान रखिए। अगर ये जितना हाई इसने बनाया था, अगर उतना हाई अगर कोई भी रैली के अंदर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आती है या फिर मार्केट के अंदर तेज़ी आती है, बाई चांस अगर ये वहाँ तक यहाँ तक अगर इसके अंदर तेज़ी आती है तो एक कप एंड हैंडल सा जो है पैटर्न इसके अंदर बन सकता है। और अगर उसको बाद ये ब्रेकआउट देता है तो फर्दर तेज़ी भी आ सकती है, लेकिन फिलहाल ये लेवल दूर है तो इसकी बात हम फिलहाल नहीं करेंगे। लेकिन इसके अंदर देखें तो अभी आठ सौ ग्यारह रुपये के आसपास का लो बनाया और हाई की बात करें तो आठ सौ चवालीस रुपये, ये हफ, इस हफ्ते की बात करें तो। और यहाँ पर देखें तो आठ सौ से लेकर आठ सौ तीस का जो जोन है, सॉरी आठ सौ से लेकर सात सौ अस्सी का जोन है, वो जो है एक अच्छा खासा सपोर्ट है इसके लिए। और इसी के आसपास जो है दस ग्यारह रुपये के आसपास से वहाँ से इसके अंदर बाउंस बैक आया है। और अभी ये दो अगर देखें तो फाइव और नाइन वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके नीचे थोड़ा सा काम कर रहा है। अगर इसके ऊपर ये क्लोजिंग दे देता है कल या परसों तो अच्छा रह सकता है। और डेली चार्ट के ऊपर जैसे कि हम देखें तो सपोर्ट और रजिस्टर देख लेते हैं। जैसे कि आज के दिन की बात करें तो आप एक तो ये वॉल्यूम भी देख सकते हैं इसके अंदर। आज देखें तो थोड़ा सा अगर आप यहाँ पर देखेंगे पिछले दिनों के मुकाबले ये जो ग्रीन कैंडल आपको दिख रही है थोड़ा सा हल्का सा जो है वॉल्यूम जो है बढ़ा है इसके अंदर।
तो सपोर्ट की अगर बात करें तो अब जो सपोर्ट जैसे कि हमने देखा एक तो ये 800 है, उसके बाद देखें तो सात सौ अस्सी रुपये का जोन है, तो नज़दीक है सपोर्ट अभी। रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि अभी भी जो है ये 830 का ही जो जोन अभी जिस प्राइस के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है यही जो है अभी भी एक रजिस्टेंट है। उसके ऊपर देखें तो आठ सौ पचास रुपये का जोन। तो ये शॉर्ट टर्म की बात करें तो यही जो है अभी रजिस्टेंस दिख रहा है। अगर इसके ऊपर फर्दर जाता है तो फर्दर जो है इसके अंदर तेज़ी भी आ सकती है और भी। और फिलहाल देखना बनता है कि ये प्राइस इसका जो है कहाँ जा सकता है। एक तो ये है और दूसरा adani green energy की भी बात कर लेते हैं कि इसके अंदर देखें तो एक हज़ार बारह रुपये के आसपास का प्राइस, आधा परसेंट की आज गिरावट देखने को मिली। इसके अंदर भी अगर आप वॉल्यूम की आप बात करें तो पिछले कई दिनों से अगर आप देखेंगे तो ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर जो है डिलीवरी वॉल्यूम जो अच्छा खासा बन रहा है। आज भी देखें तो थोड़ा सा पिछले दिनों के मुकाबले वॉल्यूम कम रहा, थोड़ी सी गिरावट रही। और ये भी अगर देखें तो फाइव डेज़, नाइन डेज़ और इक्कीस दिन के मूविंग एवरेज के आसपास काम कर रहा है। और इसके अंदर जो है वॉलेटिलिटी थोड़ी सी कम दिख रही है। अभी देखें तो इसकी अगर आज की डिलीवरी वॉल्यूम की बात करें तो तकरीबन तकरीबन 19 लाख के आसपास का जो है डिलीवरी उठी है। आज भी अच्छी खासी डिलीवरी उठी, लेकिन कल के मुकाबले थोड़ी सी कम रही। पंद्रह मिनट का चार्ट अगर आप देखें तो एक फ्लैट सा कारोबार इसके अंदर चल रहा है। लेकिन अच्छी चीज़ ये रही, इसके अंदर हो रही है कि इसके अंदर ज़्यादा गिरावट नहीं आ रही है, भले ये तेज़ी नहीं आ रही है अभी की अगर बात करें अब, अब तक की। और वीकली चार्ट के ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी फाइव, नाइन और इक्कीस वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास ये काम कर रहा है। अभी तक उसके ऊपर थोड़ा सा बना हुआ है, तो स्ट्रेंथ अभी भी यहाँ पर है ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर भी अगर देखेंगे तो सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक ये कई बार मैंने बोला है कि इसके अंदर जो है एक डब्ल्यू शेप सा जो है पैटर्न यहाँ पर बन रहा है और हो सकता है कि आगे अगर यहाँ एक हज़ार पचास, एक हज़ार सत्तर के लेवल को अगर ये पार करे तो वापस से जो यहाँ पर इसने एक हाई बनाया था वहाँ तक जाने की कोशिश कर सकता है। फिलहाल देखें तो एक हज़ार बारह रुपये का प्राइस है। नीचे में सपोर्ट की बात करें तो एक हज़ार रुपये और उसके नीचे देखें तो नौ सौ अस्सी का जोन शॉर्ट टर्म के लिए यही जो है अभी सपोर्ट दिख रहा है। और अगर रजिस्टेंस की बात करें तो कल भी हमने देखा था कि एक तो ये एक हज़ार पच्चीस का जोन आज भी अगर देखें तो उसी के आसपास का इसने हाई बनाया है। और उसके ऊपर देखें तो एक हज़ार और पचास से लेकर एक हज़ार और सत्तर का ये दो जोन जो है ये रजिस्टेंस दिख रहे हैं। अगर इसके ऊपर फर्दर ये निकलता है तो जो है यहाँ तक जाने की कोशिश कर सकता है, ऐसा लग रहा है। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.